नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल SCHOOL CHALE में। जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम Ncert हिस्ट्री कक्षा एट के चैप्टर सेवन को पढ़ेंगे, जिसका नाम है बुनकर लोहा बनाने वाले और फैक्ट्री मालिक। और इस चैप्टर पे आज हमारा फोर्थ वीडियो है और अंतिम वीडियो भी है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी के नोट्स को पढ़ेंगे। तो देखिए, हमने इस चैप्टर में बहुत सारी जानकारी प्राप्त की, कई तरह के कपड़ों के बारे में जाना, जैसे कि मसलिन, पटोला, केलिको, बंडाना, हम उसे बंधनी भी कहते हैं। उसके बाद छीट्स, जामदानी, बुनाई, फिर हमने केलिको अधिनियम, फिर spinning jenny, piece of goods और वाष्प इंजन का आविष्कार कब हुआ था और रंग का मतलब क्या होता है, इन सभी को हमने काफ़ी विस्तार से और डिटेल्स में अपने तीन वीडियो में हमने पढ़ा है। और अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप हमारे SCHOOL CHALE चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं कि भारत में लोहा और इस्पात का जो उद्योग है, जो कारखाना है, उसकी स्थापना कैसे होती है, कब होती है और किसके, किनके द्वारा होती है। तो देखिए, हमारा जो मुख्य बिंदु है वो है भारत में लोहा और इस्पात कारखानों का उदय। तो यहाँ पर 1904 की बात हो रही है। अप्रैल के महीने में अमेरिकी भूवैज्ञानिक, भूवैज्ञानिक का मतलब होता है जो ज़मीन के बारे में खोजबीन करते हैं, चार्ल्स वेल्ड और जमशेदजी टाटा के सबसे बड़े बेटे दोराबजी टाटा छत्तीसगढ़ में लौह अयस्क भंडारों की खोजबीन करते घूम रहे थे। वे भारत में एक आधुनिक लौह इस्पात संयंत्र लगाने के लिए अच्छे लौह अयस्क भंडारों की तलाश में कई महीने और काफ़ी सारा पैसा खर्च कर चुके थे। जमशेदजी टाटा भारत में बड़ा लौह इस्पात कारखाना लगाने के लिए अपनी जो उनकी संपत्ति थी उसका एक बहुत बड़ा भाग खर्च करने को भी तैयार थे। लेकिन इसके लिए पहली शर्त यह थी कि उम्दा लौह अयस्क भंडारों का पता लगा लिया जाए। देखिए, हमने अपने पिछले अध्याय में धातु मल के बारे में जाना था, जिसका मतलब होता मैंने आ, आ, कह सकते हैं अवशेष के बारे में बताया था। तो यहाँ पर हम किताबी भाषा में जान लेते हैं। तो धातु को गलाने के बाद पैदा होने वाला जो कचरा या फिर जो अवशेष, उसे ही धातु मल कहते हैं। अब चलिए हम अपने मुख्य बिंदु पर आते हैं एक दिन कई घंटे तक जंगल की खाक छानने के बाद जो अमेरिकी भूवैज्ञानिक रहते हैं और जो दोराबजी टाटा रहते हैं, जमशेदजी टाटा, उनके बड़े बेटे, तो एक छोटे से गांव में जा पहुँचे ये और वहाँ उन्होंने देखा कि कुछ स्त्री और पुरुष टोकरियों में भरकर लोह अयस्क ले जा रहे हैं और ये अगरिया समुदाय के लोग थे। हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था इन समुदाय के बारे में कि किस तरह से ये आ, कह सकते हैं औजार को बनाते हैं, लोह अयस्क से अपने औजारों को बनाते थे। जब उनसे पूछा गया कि ये जो अयस्क है कहाँ से लाए हैं, तो उन्होंने दूर स्थित एक पहाड़ी की तरफ उंगली उठा दी। वेल्ड और दोराबजी घने जंगलों से होते हुए काफ़ी देर बाद थककर उस पहाड़ी पर जा पहुँचे। पहाड़ी का अध्ययन करने के बाद वेल्ड ने बताया कि उन्हें जिस चीज़ की तलाश थी वह मिल चुकी है। राजहारा पहाड़िया जो है वो दुनिया के सबसे बेहतरीन लौह अयस्क भंडारों में से एक थी, लेकिन यहाँ एक परेशानी थी। यह सूखा इलाका था और कारखाना चलाने के लिए आसपास कहीं पानी नहीं था। लिहाजा कारखाना लगाने के लिए सही जगह के बारे में टाटा की जो तलाश थी वो जारी रही, क्योंकि आप जानते हैं किसी भी उद्योग को चलाने के लिए बहुत सारी ज़रूरत होती है, है ना, कच्चे माल की, पानी की, मज़दूरों की। तो इस तरह से उनकी जो तलाश थी वो जारी उन्होंने रखी। अगरिया समुदाय के लोगों ने लौह अयस्क का एक और स्रोत ढूंढने में मदद की, जहां से बाद में भिलाई स्टील संयंत्र को अयस्क की आपूर्ति की गई। तो कुछ साल के बाद स्वर्ण रेखा नदी के तट पर बहुत सारा जंगल साफ करके फैक्ट्री और एक औद्योगिक शहर बसाने के लिए जगह बनाई गई। इस शहर को जमशेदपुर का नाम दिया गया और इस स्थान पर लौह अयस्क भंडारों के निकट पानी भी उपलब्ध था। यहाँ Tata iron and steel company TISCO TISCO की स्थापना हुई, जिसमें 1912 से स्टील का उत्पादन होने लगा। अब देखिए जो आप चित्र देख रहे हैं वह स्वर्ण रेखा नदी के किनारे बनी Tata iron and steel factory है। 1940 का ये चित्र है, दृश्य है। तो टिस्को की स्थापना बहुत सही समय पर हुई थी। उन्नीसवीं सदी में भारत में आमतौर पर ब्रिटेन में बने स्टील का जो आयात था वो ब्रिटेन में बने स्टील का आयात कर रहा था इंग्लैंड। भारत में रेलवे के विस्तार की वजह से ब्रिटेन में बनी पटरिया पटरियों की यहाँ भारी मांग थी। काफ़ी समय तक भारतीय रेलवे से जुड़े अंग्रेज विशेषज्ञ यह मानने को तैयार ही नहीं थे कि भारत में भी श्रेष्ठ इस्पात का निर्माण संभव है।
और आप जानते हैं भारत में काफ़ी उम्दा किस्म के नील के बारे में, सूती कपड़े के बारे में और अब था, अब जो बारी थी वो थी उम्दा इस्पात के बारे में। तो जब तक टिस्को की स्थापना हुई, हालात बदलने लगे थे। 1914 में पहला विश्व युद्ध शुरू हुआ और ब्रिटेन में बनने वाले इस्पात को यूरोप में युद्ध संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए झोंक दिया गया। तो इस तरह से भारत आने वाले जो ब्रिटिश स्टील की मात्रा में भारी गिरावट आई और रेल की पटरियों के लिए भारतीय रेलवे टिस्को पर आश्रित हो गया। जब युद्ध लंबा खींच गया तो टिस्को को युद्ध के लिए गोलों के खोल और रेलगाड़ियों के पहिए बनाने का काम भी सौंप दिया गया। 1919 तक स्थिति यह हो गई कि टिस्को में बनने वाले उन्नीस नब्बे प्रतिशत नब्बे प्रतिशत इस्पात को औपनिवेशिक सरकार ही खरीद लेती थी। जैसे जैसे समय बीता, टिस्को जो था वो समूचे ब्रिटिश साम्राज्य में इस्पात का सबसे बड़ा कारखाना बन चुका था। देखिए, युद्ध की ज़रूरत को पूरा करने के लिए टिस्को को अपनी क्षमता और फैक्ट्री का आकार बढ़ाना पड़ा। विस्तार का यह काम युद्ध के बाद भी चलता रहा। और ये जो चित्र है, इस चित्र में नए विद्युत संयंत्र और बॉयलर संयंत्र बनाए जा रहे हैं जमशेदपुर 1919 का ये चित्र है, आप देख सकते हैं। तो सूती कपड़े की तरह लोहे और इस्पात के मामले में भी औद्योगिक विस्तार तभी शुरू हुआ जब भारत में ब्रिटिश आयात गिरने लगा और भारतीय औद्योगिक वस्तुओं की मांग में इजाफा हुआ। और ये जो बदलाव थे पहले विश्व युद्ध के दौरान और उसके बाद सामने आए थे। तो जैसे जैसे राष्ट्रीय आंदोलन विकसित हुआ, औद्योगिक वर्ग ताकतवर होता गया, सरकारी संरक्षण की मांग बुलंद होती गई। भारत पर अपना नियंत्रण बनाए रखने के लिए संघर्षरत ब्रिटिश सरकार को औपनिवेशिक शासन के आखिरी दशकों में इनमें से बहुत सारी मांगें मांगनी पड़ी। और आज अन्यत्र में हम जापान को पढ़ेंगे। जापान में औद्योगिकरण के शुरुआती साल के बारे में हम जानते हैं। चलिए देखिए, उन्नीसवीं सदी के आखिर में जापान के औद्योगिकरण का जो इतिहास था भारत के औद्योगिकरण से बिल्कुल उल्टा दिखाई देता है। भारत में औपनिवेशिक जो सरकार थी, ब्रिटिश वस्तुओं का बाजार बढ़ाना चाहती थी, है ना। तो भारत में ये ब्रिटिश की वस्तुओं की मांग बढ़ाना चाहती थी, इसलिए उसने भारतीय उद्योगपतियों को किसी तरह की सहायता नहीं दी। लेकिन जापान में क्या था, तो जापान की सरकार ने अपने देसी उद्योगों को खुलकर बढ़ावा दिया।
तो अठारह सौ अड़सठ में जापान की सत्ता संभालने वाले मेजी राजवंश, जापान में मेजी राजवंश की आ, कह सकते हैं कि सत्ता थी। तो उनका मानना था कि जापान को पश्चिमी प्रभुत्व का सामना करने के लिए औद्योगिकरण के रास्ते पर चलना चाहिए, इसलिए उसने औद्योगिकरण को आगे बढ़ाने के लिए कई महत्वपूर्ण कदम भी उठाए। इस क्रम में डाक सेवा, टेलीग्राफ, रेलवे, वाष्प चालित जलपोतों का विकास किया गया। पश्चिम से नवीनतम तकनीक का आयात किया गया, उसे जापान की ज़रूरतों के हिसाब से ढाला गया। जापानी पेशेवरों को प्रशिक्षित करने के लिए विदेशी विशेषज्ञों को भी बुलाया गया। निवेश के लिए सरकारी बैंकों से उद्योगपतियों को उदार शर्तों पर कर्ज भी जापान की सरकार ने दिए, है ना। सरकार ने पहले विशाल उद्योग शुरू किए और बाद में उन्हें सस्ती कीमत पर व्यवसायिक घराने को बेच दिया। आप देख सकते हैं उन्होंने उस टाइम पर ही कितना कह सकते हैं उद्योग के बारे में कितना ज़्यादा अपनी जो सोच थी, उसकी सोच जो थी काफ़ी विकसित थी। भारत में औपनिवेशिक प्रभुत्व ने औद्योगिकरण के रास्ते में बाधाएँ पैदा कर दी थी, क्योंकि आप जानते हैं उस समय भारत में अंग्रेज़ों का ही दबदबा था। तो जापान में विदेशी कब्जे के भय की वजह से ही औद्योगिकरण को बढ़ावा मिला था। लेकिन इसका एक अर्थ यह भी था कि जापान का औद्योगिक विकास शुरू से ही उसकी सैनिक ज़रूरतों से जुड़ा हुआ था। तो जापान का तो औद्योगिक विकास शुरू से ही उसकी सैनिक ज़रूरतों से जुड़ा हुआ था। तो इस तरह से कितना आप समझ सकते हैं कितना फ़र्क था भारत के औद्योगिकरण और जापान के औद्योगिकरण के शुरुआत में। तो इस तरह से जो हमारा अध्याय सेवन है आज यहीं पर पूरी तरह से समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी के नोट्स को पढ़ेंगे। तब तक आप देखते रहें हमारा यूट्यूब चैनल SCHOOL CHALE। धन्यवाद।